हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे चैनल SD foodseries में। अभी मार्केट में एकदम अच्छे ताज़े हरे मटर मिल रहे हैं, इसलिए आज मैं ताज़े हरे मटर का निमोना बनाऊंगी। निमोना का स्वाद आपको एकदम डिफरेंट लगेगा और खाने में बहुत अच्छा लगेगा। इसे मैं एकदम देसी स्टाइल में बनाना बताऊंगी, जैसा कि हमारे गांव में बनाया जाता है। तो चलिए शुरू करते हैं इसे बनाना। सबसे पहले हमें निमोना बनाने के लिए क्या-क्या चाहिए इसे हम देख लेते हैं। इसे बनाने के लिए हमें चाहिए ताज़ी हरी मटर के दाने। यहाँ पर मैंने एक पाव यानी 250 ग्राम मटर के दाने लिया है। यहाँ मैंने लिया है एक बड़े साइज का टमाटर। अगर छोटे टमाटर हैं तो आप दो ले सकते हैं। दो medium size के आलू लिए हैं, इन्हें हमने छील लिया है। छः सात लहसुन की कलियाँ और एक इंच अदरक का टुकड़ा लिया है। दो हरी मिर्च और दो लाल मिर्च ली है हमने यहाँ पर। दो तीन ली है बढ़िया हमने उड़द दाल वाली। इसको डालने से सब्जी का स्वाद और ज़्यादा बढ़ जाता है। नमक लेना है हमें स्वाद के अनुसार। आधा छोटा चम्मच चाहिए Garam masala powder, एक चौथाई छोटा चम्मच हल्दी और आधा छोटा चम्मच जीरा लेंगे। एक चौथाई छोटा चम्मच हींग लेंगे और थोड़ा सा हरा धनिया लेंगे। अब निमोना बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हमें आलूओं को छील लेना है और फिर इसे पानी से अच्छे से धो लेना है। और अब इसके हम टुकड़े काटेंगे। इसके हमें एकदम पतले पतले टुकड़े काटने हैं जिससे ये अच्छे से पक जाएं। और अब हम काट लेते हैं टमाटर। टमाटर को हमें पतला पतला काट लेना है। टमाटर को हम दो तरह से सब्जी में डाल सकते हैं। एक तो आप टमाटर को एकदम पतले पतले छोटे छोटे टुकड़ों में काट लें और इसे सब्जी में डाल दें तो भी ये अच्छे से गल जाएंगे। और दूसरा तरीका ये है कि आप इस टमाटर को अच्छे से पीस लें, यानी कि इसका प्यूरी बना लें और फिर सब्जी में डालें। जैसा आपको लगे ऐसे आप डाल सकते हैं। अब ये जो हमने मटर के दाने रखे हैं इसको हम पीस लेते हैं। इसे हमें दरदरा पीसना है, ज़्यादा महीन नहीं पीसना है। जब भी आप मटर लें तो देख लें कि एकदम हरी हो और ताज़ी हो, जो कि खाने में मीठी लगती है। पकी हुई मटर हमें नहीं लेना है या फिर ज़्यादा दिन की रखी हुई मटर से भी ना बनाएं, नहीं तो निमोने अच्छे नहीं बनेंगे। थोड़े से मटर के दाने हमने अलग रख लिए हैं, इन्हें हम साबुत ही डालेंगे सब्जी में।
मटर को हमने पीस लिया है, देखिए इसे हम बिना पानी के ही पीसते हैं, इसमें पानी डालने की ज़रूरत नहीं रहती है, ये बहुत आसानी से पीस जाता है और दरदरा ही इसे हमें पीसना चाहिए। अब एक कढ़ाई लेंगे और उसमें हम दो तीन टेबल स्पून सरसों का तेल डालेंगे। ये सब्ज़ी हमें सरसों के तेल से बनानी चाहिए या फिर इसे Desi ghee से बनाना चाहिए। रिफाइंड तेल से भी बना सकते हैं, लेकिन रिफाइंड तेल से वो टेस्ट नहीं आएगा जैसा निमोना का असली स्वाद आता है। तो इसलिए आप या तो सरसों का तेल लें या फिर Desi ghee लें, इस बात का आप ज़रूर ध्यान रखें। तेल गर्म हो गया है तो हमने जो पतले पतले आलू काट कर रखे हैं इसे हम फ्राई कर लेते हैं। आलू को हमें अच्छे गोल्डन ब्राउन होने तक और क्रिस्पी होने तक फ्राई करना है। तो ये पक गए हैं आलू, अच्छे से क्रिस्पी हो गए हैं, तो इन्हें हम प्लेट में निकाल लेते हैं। और ये कढ़ाई में जो तेल बचा है इसी में हम पिसी हुई मटर को हम पकाएंगे। इसे हमें तब तक पकाना है जब तक कि इसका पानी एकदम से अच्छे से सूख जाए। इसे हमें एकदम अच्छे से पकाना है। ये देखिए एकदम अलग-अलग होने लगे तब समझिए कि ये पक गया है। ये देखिए मटर एकदम अलग-अलग हो गया है, चिपक नहीं रहा है हाथ में, इसका मतलब ये मटर अच्छे से पक गई है। तो अब हम इसे प्लेट में निकाल लेंगे। अब मसालों को पीसकर तैयार कर लेते हैं। इसके लिए एक मिक्सर जार में कटे हुए टमाटर डालेंगे और हरा धनिया डालेंगे। अभी मैंने यहाँ पर हरे धनिया की पत्ती ली है। अगर आपको मार्केट में हरे धनिया का फल मिले, यानी कि जो धनिया पत्ती रहती है उसी में हरे हरे फल भी लगे रहते हैं कई बार, तो अगर वो मिले तो आप उसे लें और धनिया का फल डालेंगे तो सब्जी का स्वाद दोगुना हो जाएगा। इसी में डाल देते हैं लहसुन और अदरक। और ये मैंने दो हरी मिर्च ली है, इसे तोड़ के डाल देते हैं। आप मिर्च अपने स्वाद के अनुसार कम ज़्यादा ले सकते हैं। इसे हम अच्छे से पीस लेंगे। ये देखिए मैंने मसाले को पीस लिया है अच्छे से।
अब कढ़ाई में हम एक बड़ा चम्मच सरसों का तेल डालेंगे और तेल गर्म हो गया है तो इसमें मेरे पास ये उड़द दाल की बड़ियाँ हैं, इन्हें मैं फ्राई कर लेती हूँ। इन्हें डालने से सब्ज़ी का स्वाद और अच्छा हो जाता है। तो अगर आपके पास बड़ियाँ हैं तो आप इन्हें डालें और अगर नहीं है तो इसके बिना भी सब्ज़ी बना सकते हैं। ये देखिए अच्छे से फ्राई हो गई हैं तो इन्हें हम निकाल लेते हैं प्लेट में। और अब इस तेल में हम डाल देते हैं एक छोटा चम्मच जीरा, एक चौथाई छोटा चम्मच डाल देते हैं हींग, और जो हमने लाल मिर्च रखी थी उसे हम तोड़ के डाल देते हैं। आप इसकी जगह लाल मिर्च पाउडर भी डाल सकते हैं। और अब जो हमने टमाटर, धनिया, हरी मिर्च और अदरक का पेस्ट बना कर रखा था, उसे भी डाल देते हैं और अच्छे से इसे हम पकाएँगे। हमने जो थोड़े से मटर के दाने अलग रखे थे, इसे भी डाल देते हैं इसमें। एक चौथाई छोटा चम्मच हल्दी डाल देते हैं। हल्दी मैं यहाँ कम डाल रही हूँ, जिससे जो हमने हरे मटर का निमोना बना रहे हैं तो हमारी सब्ज़ी भी हरी दिखे। आधा छोटा चम्मच डाल देते हैं Garam masala powder. ये सब्ज़ी कम मसालों से ही बनाई जाती है, इसलिए मैं यहाँ कम मसाले डाल रही हूँ। नमक डालेंगे स्वाद के अनुसार और सबको अच्छे से मिक्स करेंगे। और इसे लगातार चलाते हुए हम पकाएँगे, जिससे मसाले जले नहीं। मसालों ने तेल छोड़ दिया है, इसका मतलब मसाला अच्छे से पक गया है और अच्छी सी खुशबू भी आ रही है। तो अब इसमें हम डाल देते हैं फ्राई किए हुए आलू और इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। फ्राई की हुई बड़ी भी डाल देते हैं और हरे मटर को जो हमने रोस्ट करके रखा है उसे भी डाल देते हैं और सभी को अच्छे से मिलाएँगे, जिससे सभी मसाले इसमें अच्छे से मिल जाए। और थोड़ी देर इन सबको मिलाने के बाद इसमें हम डालेंगे पानी। ज़रूरत के अनुसार पानी डालेंगे, जितनी आपको ग्रेवी पतली या गाढ़ी रखनी है उसके अनुसार इसमें आप पानी डालेंगे। सभी चीज़ों को अच्छे से चलाते हुए मिक्स करेंगे और फिर इसे हम ढककर पकाएँगे। इसे हमें लो या मीडियम आंच पर चार से पाँच मिनट तक पका लेना है।
देख लेते हैं सब्ज़ी को। देखिए, सब्ज़ी अच्छे से पक गई है और दिखने में भी एकदम हरी और कितनी अच्छी दिख रही है। तो इसमें हम थोड़ा सा हरा धनिया भी मिला सकते हैं, आप चाहें तो। धनिया हमने पहले भी मिलाया है तो आप चाहे तो धनिया डाल सकते हैं या ना डालें। तो देखा आपने, ये स्वादिष्ट सब्ज़ी कितनी झटपट से बन गई है, बिल्कुल आसानी से। तो इसे आप ज़रूर बनाइए। अब इसे हम एक सर्विंग बोल में निकाल लेते हैं। देखिए कितनी अच्छी सब्ज़ी दिख रही है और ये खाने में बहुत स्वादिष्ट होती है। आप इसे रोटी, पराठे या चावल के साथ खाइए, ये बहुत टेस्टी लगती है। अगर मेरा वीडियो आपको ये अच्छा लगे तो आप इसे लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब ज़रूर करिए और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइए कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। Thank you.